NDTV नेटवर्क के सारे दर्शकों का स्वागत है। आज हम उस मुख्यमंत्री से बात करेंगे जिनके राज्य में पत्थर भी सोना उगलता है। हम बात कर रहे हैं Rajasthan की, जहां पर अब ये जद्दोजहद की जा रही है कि इस राज्य में इन्वेस्टमेंट को किस तरह लाया जाए। Rajasthan के मुख्यमंत्री Bhajan Lal Sharma जी हमारे साथ हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने NDTV नेटवर्क को आपका आ, समय दिया। सर
Thank you, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, सर, सबसे महत्वपूर्ण है राइजिंग Rajasthan समिट की शुरुआत आपने की है जो कि दिसंबर में होनी है। उससे पहले मुंबई, जो कि आर्थिक राजधानी मानी जाती है देश की, वहाँ से आपने किक स्टार्ट किया है। सर, क्या कुछ आ, पूरी चीज़ें हैं और एक सरप्राइज़ भी आपने दिया है, आईएएस ऑफिसर की नियुक्ति करने जा रहे हैं आप, उसके बारे में थोड़ा सा संक्षेप में बताएं सर।
देखिए, कल मुंबई में हमारा रोड शो था। लगभग साढ़े चार लाख करोड़ रुपए के एमओयू यहाँ हुए हैं। मुंबई औद्योगिक राजधानी है, आर्थिक राजधानी है। Rajasthan के काफ़ी लोग यहाँ रहते भी हैं, काम करते हैं। मैं उन सभी को निमंत्रण देने के लिए यहाँ आया हूँ, न्योता देने के लिए कि वो आएँ। Rajasthan में बहुत अपार संभावना है, चाहे वो खनिज के क्षेत्र में हो, चाहे वो पर्यटन के क्षेत्र में हो, ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में हो, टेक्सटाइल के क्षेत्र में हो, बहुत अपार संभावना है। और कल जो मैंने देखा है, सोलर से लेकर के कई क्षेत्रों में लोगों का जो मन और उत्साह है, मुझे देखने को मिला है।
और सर, मुंबई से आपने रोड शो की शुरुआत कर ली है। आपका विज़न जो है वो अब पूरा देश समझ रहा है कि किस विज़न से आप आए हैं। आ, रोड शो की शुरुआत मुंबई से की है सर, और कौन से राज्य में आप जो है वो टारगेट लेके चल रहे हैं कि यहाँ रोड शो करना बेहद ज़रूरी है, और क्या आउटकम पे आप नज़र गड़ाए हुए हैं? क्योंकि आ, लोग कहते हैं कि Rajasthan का विज़न जो है वो बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है आप जब से मुख्यमंत्री बने हैं। तो सर, किन किन राज्यों में ये रोड शो जाएगा और किस तरीके से आप चीज़ें करेंगे?
देखिए, राज्यों में तो हम सभी जगह जाएंगे। कहीं हमारी टीम जाएगी तो कहीं मुझे जाना है, कहीं हमारे मंत्री जाएंगे, लेकिन लगभग दुनिया की 25 कंट्रियों में भी हमारा संपर्क है और उसके लिए भी हमने हमारे आईएएसओ की टीम वहाँ लगाई है कि जो उनसे लगातार संपर्क करेंगे। और हमारा बाहर जाने का भी कार्यक्रम है, जहाँ से हमें लोगों का उत्साह दिख रहा है और लोग हमें ऐसे लग रहे हैं कि वहाँ से आने वाले हैं, वहाँ स्वयं भी हम जाने वाले हैं और हमारी टीम भी वहाँ जाने वाली है। Rajasthan के अंदर जैसा मैंने कहा कि बहुत संभावनाएं हैं, बड़ा भूभाग वाला क्षेत्रफल है, वहाँ के जो स्थिति है वो क्लियर है कि वहाँ आने वाले हर व्यक्ति के लिए क्या सुविधा हम दे सकते हैं वो भी हम देने वाले हैं। समय पर काम हो, समय पर उसका उद्योग लगे और उसके साथ साथ वहाँ अगर वो जाएगा तो उसको सारी सुविधाएं भी मिलेंगी। हमने उनसे वायदा भी किया है कि आपको सिंगल विंडो के आधार पर समयबद्ध तरीके से आपको उद्योग लगाने में जो सुविधा हम दे सकते हैं, सारी सुविधाएं देने का काम करेंगे।
सर, कल मुंबई में ये पूरा समिट चल रहा था, उस समय आपने भारत के बड़े-बड़े बिजनेसमैन से वन ऑन वन बातचीत की। इस दरमियान क्या बातचीत हुई, जो बिजनेसमैन थे उन्होंने आपको क्या-क्या बताया कि अगर वो Rajasthan में आते हैं कि तो किस तरीके की सुविधा जो है उनको मिलेगी और क्या-क्या और चीज़ें हो सकती हैं जिससे वह अपना इन्वेस्टमेंट Rajasthan में बढ़िया तरीके से कर सकें और Rajasthan भी आगे बढ़े और उनका जो बिजनेस है वो भी आरामदायक तरीके से आगे बढ़ सके।
मैंने उन सभी से बातचीत की है और मुझे बातचीतों में लगा है कि जो मैंने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा उन लोगों का मुझे उत्साह दिखा, दिखा है और वो काम करना चाहते हैं। उनके सामने कुछ चुनौतियां भी हैं, निश्चित रूप से उनको भी हमने स्वीकारने का काम किया है कि आप आइए Rajasthan के अंदर, आपको जो मन में शंका है, आशंका है, आपको किसी भी तरह से कोई परेशानी नहीं होगी, ये हमने उनको विश्वास दिया है। और वो अलग-अलग तरीके से अपना उद्योग लगाना चाहते हैं। और कई मैं देख रहा हूँ, कल आज सुबह से कई लोगों के फ़ोन भी आए कि साहब हमारे पास सूचना नहीं थी, समय के अभाव में हम नहीं आ पाए। तो हमने कहा कि आगे हम भी हम करने वाले हैं, तो आप आइए और अपना काम Rajasthan में देखिए। हमने यहाँ तक कहा है कि जो आप करना चाहते हैं वो आप हमें पहले से बता देंगे तो हम उसको आइडेंटिफाई भी करेंगे, क्योंकि समयबद्ध तरीके से अगर काम होगा तो उसका परिणाम जल्दी आएगा। इसलिए हम उनसे कहा है और मुझे विश्वास है कि जितने भी उद्योगपति मेरे से मिल रहे हैं और जिस विश्वास के साथ वो बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि Rajasthan के अंदर एक बड़ा इन्वेस्टमेंट आने वाला है और Rajasthan में एक अच्छी शुरुआत होने वाली है।
सर, सबसे महत्वपूर्ण सवाल पिछले कुछ समय से समग्र भारतवर्ष में है कि जितने भी राज्य हैं वहाँ पर होड़ सी मची हुई है इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, बड़े राज्य हो या छोटे राज्य हो, हर जगह पे है। Rajasthan ऐसी क्या सुविधाएं देगा जिससे जो है वो इन्वेस्टर्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो सकते हैं और वो Rajasthan आने के लिए हामी भर है?
देखिए, Rajasthan में कई संभावनाएं, जैसा मैंने आपको बताया, हमारे पास सूर्य भगवान की कृपा है, हमारे पास ज़मीन भी है, हमारे पास हर क्षेत्र का खनन भी है, ऑटोमोबाइल में भी हम हैं और सबसे बड़ी बात है वहाँ पर्यटन के क्षेत्र में बहुत अपार संभावना है। तो हम कह सकते हैं कि Rajasthan के लिए ये संभावना ही Rajasthan को आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
सर, इसी मुद्दे पर एक और सवाल है कि Rajasthan की धरती हमेशा से जो है अपने कल्चर के लिए जानी गई है, वहीं टूरिज़्म जो है एक मुख्य चीज़ रही है, उस पर किस तरीके से फोकस रहेगा? क्योंकि अभी आपने कहा कि पर्यटन पे हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे। सर, क्या-क्या आपकी सरकार वहाँ पे बदलाव करने की चीज़ें कर रही हैं, क्योंकि सुरक्षा जो होती है वो सबसे महत्वपूर्ण होती है जब जब आप टूरिज़्म की बात करते हैं। क्या ऐसी चीज़ें हैं जिस पर Rajasthan सरकार फोकस कर रही है टूरिज़्म के सेक्टर में?
देखिए, सबसे बड़ी आपने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर की है, निश्चित रूप से Rajasthan के अंदर शांति के रूप में Rajasthan जाना जाता है। लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बहुत ही बेहतर है और सबसे बड़ी बात है कि Rajasthan मेहमान नवाजी के लिए पहले से ही जाना जाता है, पधारो हमारे देश। और जो Rajasthan के लोग जिससे आने वाले हर व्यक्ति का स्वागत और सत्कार करते हैं, निश्चित रूप से पर्यटन के क्षेत्र में बहुत बड़ी संभावना है। Rajasthan ऊंचाइयों को छुएगा और Rajasthan की जनता उन सभी के लिए पलक पावड़े बिछा करके तैयार है और Rajasthan हमेशा से स्वागत और सत्कार के लिए जाना जाता है।
सर, आखिरी सवाल, ये बहुत महत्वपूर्ण है। Rajasthan में दो जो मुख्य चीज़ें हैं वो भगवान की तरफ से दी गई हैं, एक सूर्य भगवान और एक हवा। रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर हमारे क्या एक्स्ट्रा प्लान्स है? वैसे आपने बताया कि ये भी एक मुख्य चीज़ होगी जो सरकार करेगी, मगर ऐसे कोई एक्स्ट्रा प्लान्स हैं जिसकी पर ज़्यादा जो जोर दिया जा रहा है आपकी तरफ से?
निश्चित रूप से जो हमारी संभावनाएं हैं और जिस तरह से Rajasthan के अंदर ये बहुत बड़ी संभावना है, निश्चित रूप से हम रिन्यूएबल एनर्जी में भी हम काम करेंगे, पूरा करेंगे और Rajasthan की जनता को उसका फ़ायदा भी मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। Bhajan Lal Sharma जो कि Rajasthan के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने बताया कि किस तरीके से राइजिंग Rajasthan समिट के तहत अलग-अलग राज्यों में इन्वेस्टमेंट के लिए वो रोड शो करने वाले हैं। वहीं Rajasthan में जितने भी लोग आ सके इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि Rajasthan जो है अब आने वाले दिनों में एक बड़ी ऊंचाइयों पर जाने वाला है। मुंबई से कैमरामैन राजेंद्र दयालकर के साथ Paras Dama, NDTV India के लिए।